दोस्तों, जैसा कि रेलवे ने वादा किया था कि 10 तारीख को इलेक्शन का रिजल्ट आ जाने के बाद में वो आरआरबी एनटीपीसी का जो सीबीटी टू एग्ज़ाम होना है उसमें कितने गुना बच्चों को बुलाएगा, ये चीज़ अनाउंस कर दी है। आरआरबी ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम है ये सीबीटी वन और सीबीटी टू में नहीं होगा, ये चीज़ अनाउंस कर दी है। और ये एग्ज़ाम होगा कब, ये सब कुछ इस ऑफिशियल नोटिस में जारी कर दिया है। तो पूरे इस नोटिस को देखते हैं कि कौन सी चीज़ क्या बोली गई है। तो आरआरबी इस नोटिस में लिखता है कि आरआरबी एनटीपीसी और ग्रुप डी एग्जाम से रिलेटेड हमने एक नोटिस रिलीज किया है जिसमें कि हमने क्या डिसाइड किया है वो सुनते हैं। तो पहली सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम था जिसमें कि स्टूडेंट्स ने ये डिमांड किया था कि 20 गुना यूनिक स्टूडेंट को बुलाया जाना चाहिए। पहले इन्होंने 20 गुना रोल नंबर को बुलाया था, लेकिन यहाँ पर रेलवे देखो साफ-साफ लिख रहा है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ कि रेलवे ने लिख दिया है कि हमने आपने इस आपकी इस मांग को माना मान लिया है और हम 20 गुना 20 times unique candidates will be short listed. तो यूनिक छात्रों को 20 गुना ज़्यादा यूनिक स्टूडेंट्स को सेलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर बड़ी खुशखबरी है स्टूडेंट्स के लिए। साथ ही साथ में अब उन बच्चों को भी डर लग रहा था कि जो लोग अभी सेलेक्ट हो चुके हैं उन्हें लग रहा था कि जब 20 गुना ज़्यादा बच्चे बुलाकर नया रिजल्ट रिलीज़ किया जाएगा तो कहीं ऐसा ना हो कि हमारा जिनका पहले से नाम है उनका नाम हटा दिया जाए। तो रेलवे साफ-साफ लिखता है the candidates already announced qualified will continue to remain qualified, यानी कि अगर आपका पहले लिस्ट में नाम आ चुका है क्वालिफाइड कैंडिडेट्स में तो आपका नाम हटाया नहीं जाएगा, आप फिर भी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स में ही रहेंगे। इसके अलावा अगली बात आरआरबी कहता है कि जो जैसे कई बार होता है कि नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस इतना कॉम्प्लिकेट है कि कभी-कभी ज़्यादा मार्क्स आने वाला बच्चा भी सेलेक्ट नहीं हो पाता है। तो आरआरबी तो ये चाह रहा था, इसने लिखा है इस चीज़ को कि जो आरआरबी का एग्ज़ाम है ये सिंगल डे सिंगल शिफ्ट में हो, क्योंकि एक ही पेपर से सभी बच्चों को जज किया जाए। लेकिन यहाँ पर ये लिखता है कि जब वो ऐसा करने की सोचते हैं तो ऐसी चीज़ पॉसिबल नहीं है क्योंकि कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, बच्चे बहुत ज़्यादा हैं एग्ज़ाम देने के लिए। तो इस वजह से नॉर्मलाइजेशन के लिए जो ये लोग प्रोसेस अपनाएंगे वो परसेंटाइल वाला प्रोसेस यहाँ पर अपनाने वाले हैं। अगला पॉइंट यहाँ पर लिखा गया है कि जो अभी बीच में गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि जो ग्रुप डी का एग्ज़ाम है ये दो स्टेज में लिया जाएगा, सीबीटी वन और सीबीटी टू। अब इन्होंने वापस से अनाउंस कर दिया है कि हम अपनी उस चीज़ को वापस लेते हैं, आरआरबी ग्रुप डी एग्ज़ाम के लिए सिंगल स्टेज एग्ज़ाम होगा। ये चीज़ देखो यहाँ पर लिखी है कि आरआरबी ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम है ये सिंगल स्टेज में होगा, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर इन्होंने लिख दी है। बाकी उन्हीं सब बातों को देखो और भी पॉइंट्स में साफ साफ अलग अलग लिख दिया है कि परसेंटाइल वाला जो नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस होगा हम उसको अपनाएंगे क्योंकि वो आसान होता है, और कोशिश करेंगे कि एक एक शिफ्ट में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को एग्ज़ाम दिलवाया जाए, सो that ज़्यादा नंबर ऑफ शिफ्ट ना हो, क्योंकि जितनी कम शिफ्ट होंगी उतना एक्यूरेट होगा रिजल्ट। बाकी मेडिकल स्टैंडर्ड वगैरह के लिए चीज़ दे रखी है। अब आ जाते हैं कि इस एग्ज़ाम की Exam Date क्या होगी। तो पहली चीज़ है कि rrb ntpc का जो revised result आएगा वो कब आएगा? वो आएगा फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल 2022। अप्रैल 2022 के पहले वीक में rrb ntpc का 20 गुना यूनिक कैंडिडेट वाला रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद में कि सीबीटी 2 का जो सेकंड स्टेज का एग्ज़ाम है वो कब होगा? मई के महीने में होगा। अप्रैल में उसका रिजल्ट आ जाएगा और अगले महीने ही मई के महीने में सीबीटी 2 का एग्ज़ाम हो जाएगा। और सीबीटी 2 एग्ज़ाम के जो अलग-अलग लेवल हैं, जैसे कि लेवल 6 वाला एग्ज़ाम मई में होगा, और भी जो लेवल हैं वो सब एग्ज़ाम भी उसी मंथ में आगे आयोजित किए जाएंगे। अब कह रहे हैं कि चूंकि आरआरबी ग्रुप डी एग्ज़ाम के लिए चूंकि सिंगल स्टेज में एग्ज़ाम होगा, दो स्टेज में एग्ज़ाम नहीं होगा, तो यहाँ पर इन्होंने अपने नोटिस में लिखा है कि उस एग्ज़ाम को सिंगल स्टेज में करने के लिए इनको अपने एग्ज़ाम लेने के तरीके में चेंज करना पड़ेगा। एक शिफ्ट में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को एग्ज़ाम दिलाया जा सके, इस वजह से जो एग्ज़ाम सेंटर है वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बदलना पड़ेगा, लॉजिस्टिक्स में चेंज करने पड़ेंगे। यानी कि कहने का मतलब है कि इनको बहुत सारी तैयारियां करनी पड़ेगी, तब जाकर ये एक स्टेज में आरआरबी ग्रुप डी का एग्ज़ाम ले सकते हैं। इसके लिए उनको चाहिए समय, और जब इनको इसके लिए समय चाहिए तो लिख रहे हैं कि आरआरबी ग्रुप डी का जो लेवल 1 का एग्ज़ाम है ये टेंटिव, टेंटेटिव डेट दे रखी है जुलाई 2022 में इसको लेंगे, तो ये इस Exam Date इन्होंने अनाउंस करी है। बाकी दोस्तों आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि आप ये जो Exam Date है इसके बारे में आपकी क्या राय है, जल्दी से बताएं।